नमस्कार प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे समानार्थक, विपरीतार्थक और अनेकार्थक शब्द क्या होते हैं और वो कैसे, उनके उदाहरणों को भी हम जो है वो देखेंगे। पहले बात करते हैं समानार्थक शब्द की। समान आर्थक यानी समान अर्थ वाले शब्द, ऐसे शब्द जिनका अर्थ एक समान ही हो उन्हें समानार्थक शब्द कहा जाता है। अब उदाहरण देखते हैं, जैसे आग है। अब आग है तो अग्नि जो है वो उसका समानार्थक है। आग को हम अग्नि भी कह सकते हैं, अनल भी, पावक भी, ज्वाला भी और वहिन भी। इन्हें पर्यायवाची शब्द भी कहते हैं, यानी जिनका अर्थ पर्याय लगभग एक जैसा हो। पूरा एक जैसा नहीं होता लेकिन काफ़ी हद तक एक जैसा होता है। जैसे आंख की बात करें तो नेत्र, नयन, चक्षु, दृग, लोचन, ये सब आंख के समानार्थक हैं। इसी प्रकार से इच्छा की बात करें तो अभिलाषा भी इच्छा ही होती है, चाह भी इच्छा होती है, मनोरथ भी इच्छा होती है और इसी प्रकार से ये भी क्या हुए, समानार्थक शब्द हुए। इसके बाद है जल। तो अगर किसी को पानी पीना हो तो वो नीर भी कह सकता है, जल भी कह सकता है, है ना, वारी भी कह सकता है। तो इस प्रकार से ये क्या हुए, समानार्थक शब्द हुए। सूर्य की बात करें तो सूर्य क्या है, उसके समानार्थक हुए रवि, भानु, दिनकर, अर्क और प्रभाकर। ये तो बात थी समानार्थक शब्दों की। अब हम जानेंगे विपरीत आर्थक शब्द किन्हें कहते हैं और उनके कुछ उदाहरण। तो जो विपरीत आर्थक शब्द हैं, नाम अप, अपने आप में ही इसका अर्थ बता रहा है, विपरीत आर्थक यानी जिन शब्दों के अर्थ कैसे हों, एक दूसरे से विपरीत या उलट, यानी उल्टे हों। जैसे आकाश तो पाताल, सफल विफल, क्रोध शांति, एक अनेक, ज्ञान अज्ञान, यानी एक दूसरे के उलट। आशा तो आशा का उलट हो गया निराशा, कड़वा तो इसका उलट यानी विपरीत हो गया मीठा, आदान प्रदान, अच्छा बुरा, इस प्रकार के शब्दों को हम विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अनेकार्थक शब्दों के बारे में। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ निकलें उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। यानी शब्द जो है वो तो एक ही होगा लेकिन उसके अर्थ बहुत ज़्यादा होंगे, एक से ज़्यादा होंगे, उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। उदाहरण देखते हैं, जैसे अंबर, तो अंबर तो हम आकाश को कहते हैं, है ना, लेकिन अंबर बादलों को भी कहा जाता है, मेघ, और अंबर कपास, ठीक है, और इसी प्रकार से जो अक्षर है उसको हम वर्ण भी कहते हैं, है ना? और अक्षर हम ईश्वर को भी कहते हैं। इसी प्रकार से हरि जो है वो बंदर को भी कहते हैं और विष्णु को भी कहते हैं। आगे है दल, तो इसी प्रकार से कर, कर को हाथ भी कहते हैं, है ना? तो ये सब क्या है? अनेक अर्थक शब्द हैं, इनके एक से ज़्यादा अर्थ होते हैं, इसीलिए इन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये तीनों शब्द जो है वो समझ आ गए होंगे और इनके बीच का भेद भी आपको पता चल गया होगा। धन्यवाद। जय हिंद।